नमसकार दोस्तों तो दोस्तों कैसे हैं आप सब? दोस्तों EMRS के दोरा आज एक notice निकाला गया है डोकुमेंट वेरिफिकेशन को लेके तो आईए आपको दिखाते हैं कि इस notice में क्या है और किस post के लिए document वेरिफिकेशन का ये list आया है आईए आपको अच्छे से बता देते हैं तो दोस्तों यहाँ पे देखिए यह आज कहीं अपडेट है और यह जो notice है इसमें लिखा हुआ है notification for second round of document verification यहनि कि document verification के लिए फिर से एक बार बुलाया जा रहा है किस-किस को document verification के लिए call किया गया है आईए आपको इस पीडिया आपको download करके दिखाते हैं कि किस-किस post के लिए और किसे-किसे call किया गया है दोस्तों जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि यहाँ पे लिखा हुआ है कि फरवरी 2024 में DV conduct की गई थी लेकिन कुछ candidate document verification में absent रहे और कुछ का pending में रखा गया तो फिर से इन सभी candidate को एक मौका दिया जा रहा है और उनका DV एक अपरिल से 15 अपरिल के बीच होगा और इसका list भी लगाया गया है किनका किनका DV कहां कहां होगा तो आप लोग देख लें कि आपका roll number इसमें है या नहीं है आपका इधर roll number मिल जाएगा किस post के लिए apply किये थे वो मिल जाएगा और उसके बाद आपका DV कहां होगा place भी mention कर दिया गया है लेकिन eject data भी mention नहीं किया गया है उसका notice बाद में निकाला जाएगा जैसा कि यहां पे लिखा हुआ है तो आप लोग website चेक करते रहेंगे इसका भी notice बहुत जल्द आएगा तो आप लोग इसमें चेक कर लें कि आपका roll number इसमें है या नहीं है TGT English के लिए TGT Math के लिए उसके बाद TGT SST तो यदि आपका roll number इसमें है तो आप लोग DV के लिए तयार रहें ओके एडजेक्ट डेट बहुत जल्द घोसित की जाएगी इसके बाद आपका accountant का भी है लाइव रेडियन का भी है तो आप लोग इसमें अपना चेक कर लें कि आपका इसमें है या नहीं है लैब एटेंडेंट का भी है तो आप लोग इसमें चेक कर लें और आप DV के लिए तयार रहें और आप लोग अपना mail चेक भी करते रहें mail पे भी notice आएगी ओके तो दोस्तों यदि आपको इजनकारी अच्छी लगए होगी तो वीडियो को लाइक कर दें मेरे चैनल पर नए है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले तो दोस्तों मिलते हैं अच्छा कासा ने वीडियो लेके तब तकी लिए धन्यबाद नमसकर